सभी को नमस्कार। मैं मनोज मिश्रा आपके अपने YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम हिंदी व्याकरण के अंतर्गत संज्ञा का टॉपिक लेकर के आए हैं। यह एक ऐसा टॉपिक है जो हिंदी से संबंधित लगभग हर परीक्षा में उपयोगी माना जाता है। चाहे हम रीट भर्ती परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं, हिंदी में फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड या कॉलेज लेक्चरर की परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं, या फिर आप पटवार, एसआई इत्यादि से संबंधित कोई भी परीक्षा देने जा रहे हैं, तो उसमें संज्ञा का कोई न कोई प्रश्न अवश्य कर लिया जाता है। अब संज्ञा के उस प्रश्न को हम कैसे सही करें, उसी के बारे में इस वीडियो में पढ़ा जाएगा। तो देखिए, संज्ञा क्या है, संज्ञा के भेद उपभेद कैसे होते हैं और क्या विशेष नियम इसमें हम काम में लेंगे, क्या विशेष नियम सीखेंगे, उन सभी के बारे में इस वीडियो में विस्तार से बताया जाएगा। तो चलिए, सबसे पहले संज्ञा किसे कहते हैं, इसका उत्तर आता है, मान लीजिए ये अपना ब्रह्मांड है। इस ब्रह्मांड में कोई भी पदार्थ हमें अपनी आँखों से दिखाई देता है या फिर अपने मन से अनुभव किया जाता है। आँखों से दिखाई नहीं देता लेकिन मन से अनुभव किया जाता है, तो उन सब पदार्थों के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। जैसे मान लीजिए हमें अपने आसपास पेड़ दिखाई देता है, कोई भी <clears throat> कक्षा कक्ष में देखते हैं तो अध्यापक है, छात्र है, पंखे हैं, टेबल कुर्सी है, ब्लैक बोर्ड है, कोई भी पदार्थ हमें दिखाई दे रहा है या फिर मन से हम जिसका अनुभव कर सकते हैं, उन सब पदार्थों के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब संज्ञा के भेद कितने माने जाते हैं, तो हिंदी व्याकरण में संज्ञा के प्रमुखतः तीन भेद माने जाते हैं। हिंदी व्याकरण की बात करें तो संज्ञा के तीन भेद हम पढ़ेंगे। एक व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरी जातिवाचक संज्ञा और तीसरी भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। अब इन तीनों की पहचान कैसे कर सकते हैं, किस प्रकार से पहचान हो सकती है, उसी के, के बारे में हम पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए, यदि कोई भी शब्द अपने पास में आता है, वह शब्द किसी एक व्यक्ति विशेष, एक वस्तु विशेष या एक स्थान विशेष के नाम को प्रकट करता है, तो वहाँ व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाती है। व्यक्ति विशेष, वस्तु विशेष, स्थान विशेष का ही नाम आता है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हम मान लेते हैं। लेकिन यदि कोई शब्द है वो अपनी संपूर्ण जाति, संपूर्ण वर्ग या समूह के नाम को प्रकट करता है, तो उनमें हम जातिवाचक संज्ञा मान लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक शब्द अपने पास में आ गया देश।
तो देश कोई भी हो सकता है, भारत भी है, पाकिस्तान भी है, कोई भी देश हो सकता है। तो देश एक समूह सूचक शब्द हो गया, तो देश में जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। लेकिन पर्टिकुलर किसी एक देश का नाम आ गया, जैसे भारत, पाकिस्तान, जापान, अमेरिका, तो फिर इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाती है। तो इसी भेद को हम पढ़ेंगे। फिर भाववाचक संज्ञा ऐसे शब्दों में होती है जिनमें प्रायः हम क्या करते हैं, अपनी आंखों से नहीं देख पाते हैं, लेकिन मन से उनका अनुभव कर पाते हैं। तो मन से अनुभूत पदार्थों के नाम में प्रायः भाववाचक संज्ञा मानी जाती है। तो चलिए आज इसी के बारे में विस्तृत अध्ययन करते हैं। सबसे पहले आ रहे हैं संज्ञा की परिभाषा क्या है। तो देखिए, इस संपूर्ण ब्रह्मांड में जो कोई भी पदार्थ हमें प्रत्यक्षतः दिखलाई पड़ता है, आंखों से दिखलाई पड़ता है अथवा मन से अनुभव किया जाता है, उन सब पदार्थों के नाम को संज्ञा कहते हैं। कोई भी पदार्थ चाहे हमें आंखों से दिखाई देता है या मन से अनुभव किया जाता है, उन सब पदार्थों के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे राम, श्याम, सीता, गीता। कोई भी बालक बालिका हमें दिखाई दिया, उसका नाम हमने बोल दिया ये राम है, श्याम है, तो राम, श्याम, सीता, गीता। कक्षा कक्ष में देखें तो कागज, पेन, शिक्षक, छात्र, सभी संज्ञा शब्द हैं। ऐसे ही मन से अनुभूत पदार्थ हैं, सुख, दुख, अमीरी, गरीबी, बचपन, बुढ़ापा, ये आंखों से देखे नहीं जा सकते लेकिन मन से अनुभव किए जाते हैं, तो ये भी संज्ञा शब्द हैं। ऐसे ही कवि, लेखक, नगर, शहर, दिल्ली, जयपुर, ये कोई ना कोई नाम अपने सामने आ रहे हैं, नाम को ही हम संज्ञा कह देते हैं। अब संज्ञा के भेद कितने माने जाएं, तो देखिए हिंदी व्याकरण में संज्ञा के प्रमुखतः तीन भेद माने जाते हैं। हिंदी में हम संज्ञा के तीन भेद मानते हैं। अंग्रेजी व्याकरण अंग्रेजी पढ़ते हैं तो वहाँ पांच भेद नाउन के पढ़े जाते हैं। हम यहाँ हिंदी की बात कर रहे हैं तो इसमें तीन भेद माने जाएंगे। वो तीन भेद कौन-कौन से हैं? पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिसे अंग्रेजी में प्रॉपर नाउन के नाम से पढ़ा जाता है। दूसरा जातिवाचक संज्ञा, अंग्रेजी में इसे कॉमन नाउन के नाम से पढ़ते हैं। और तीसरा भाववाचक संज्ञा, जो अंग्रेजी में एब्स्ट्रैक्ट नाउन के नाम से पढ़ी जाती है। तो हिंदी में तीन भेद हो गए, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। अब इन तीनों की पहचान कैसे करें? तो देखिए, सबसे पहले व्यक्तिवाचक और जातिवाचक में अंतर सीखते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा कहाँ होती है?
ऐसे संज्ञा शब्द जो किसी व्यक्ति विशेष, वस्तु विशेष अथवा स्थान विशेष के नाम को प्रकट करते हैं। ऐसे संज्ञा शब्द जो किसी एक व्यक्ति विशेष, वस्तु विशेष अथवा स्थान विशेष के नाम को प्रकट करते हैं तो उनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाती है, व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। तो फिर जातिवाचक संज्ञा कहाँ होती है? तो इसकी परिभाषा है, ऐसे संज्ञा शब्द जो अपनी संपूर्ण जाति, वर्ग या समूह के नाम को प्रकट करते हैं उनमें जातिवाचक संज्ञा मानी जाती है। देखिए दोनों में अंतर कैसे किया जा रहा है। एक व्यक्ति विशेष, वस्तु विशेष या स्थान विशेष का नाम है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी, और यदि संपूर्ण जाति, वर्ग या समूह का नाम प्रकट हो रहा है तो वहाँ जातिवाचक संज्ञा मानी जाती है। कुछ उदाहरणों से इनको समझें, दोनों में कैसे अंतर करेंगी। <clears throat> पहले कॉलम में आपके पास जो शब्द हैं वो सभी जातिवाचक संज्ञा के शब्द होंगे और दूसरे कॉलम में जो शब्द हैं वे सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा के शब्द होंगे। जैसे महाद्वीप शब्द में संज्ञा बताओ तो महाद्वीप कोई भी हो सकता है, इसलिए जातिवाचक संज्ञा होगी। लेकिन पर्टिकुलर किसी महाद्वीप का नाम लिखा हुआ गया, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, इनमें संज्ञा बताओ तो फिर वहाँ व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। <clears throat> महाद्वीप जातिवाचक है, एशिया, अफ्रीका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया ये सभी व्यक्तिवाचक हैं। ऐसी महासागर शब्द में संज्ञा कौन सी है तो जातिवाचक होगी, लेकिन पर्टिकुलर नाम आ गया हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, तो फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। ऐसे ही द्वीप शब्द में कौन सी संज्ञा है तो उत्तर होगा जातिवाचक, लेकिन पर्टिकुलर किसी द्वीप का नाम आ गया लक्षद्वीप, अंडमान एवं निकोबार द्वीप, तो फिर इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। ऐसे आपके पास शब्द है देश, राष्ट्र, कंट्री में संज्ञा बताओ तो ये जातिवाचक संज्ञा है क्योंकि कोई भी देश हो सकता है, जातिवाचक होगी। लेकिन पर्टिकुलर एक नाम आ गया भारत, जापान, चीन, अमेरिका, इनमें संज्ञा बताओ तो फिर हमारा उत्तर होगा व्यक्तिवाचक। ऐसे ही देखिए राज्य, प्रांत, स्टेट, इनमें कौन सी संज्ञा है तो <clears throat> कोई भी राज्य हो सकता है तो ये जातिवाचक है। लेकिन पर्टिकुलर नाम आ गया राज्य का, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा में कौन सी संज्ञा होगी तो व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी।
ऐसे ही राजधानी, नगर, शहर, जिला, उपखंड, तहसील, इनमें कौन सी संज्ञा मानेंगे? तो इनमें सभी में जातिवाचक संज्ञा है। कोई भी राजधानी हो सकती है, कोई भी नगर शहर हो सकता है, तो ये जातिवाचक संज्ञा के शब्द हैं। लेकिन पर्टिकुलर कोई नाम आ रहा है राजधानी का, नगर का, शहर का, जिले का, तो फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी। जैसे राजधानी में जातिवाचक है तो दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, जयपुर, सीकर, फतेहपुर, चूरू, सरदार शहर, इनमें कौन सी संज्ञा होगी? तो ये सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा के शब्द माने जाएंगे। <clears throat> ऐसे ही आप देख सकते हैं गांव, ग्राम, ढाणी में संज्ञा बताओ तो उत्तर होगा जातिवाचक। लेकिन पर्टिकुलर किसी गांव का नाम है, कंचनपुर में कौन सी संज्ञा होगी? तो व्यक्तिवाचक। दासा की ढाणी, ढाणी जातिवाचक, और दासा की ढाणी, कालू बाबा की ढाणी, मांगू बाबा की ढाणी, इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। वेद, पुराण, पुस्तक, ग्रंथ सभी में संज्ञा बताओ तो ये जातिवाचक है। लेकिन पर्टिकुलर आ गया ऋग्वेद में कौन सी संज्ञा, तो फिर व्यक्तिवाचक हो जाएगी। वेद जातिवाचक, ऋग्वेद व्यक्तिवाचक, पुराण जातिवाचक, शिव पुराण व्यक्तिवाचक। ऐसे ही पुस्तक या ग्रंथ है तो जातिवाचक, लेकिन रामायण, महाभारत, कुरान, बाइबल कोई भी पर्टिकुलर एक नाम आ गया तो फिर उनमें हमें कौन सी संज्ञा माननी है? व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। ऐसे देखिए कवि, कवित्री, लेखक में संज्ञा कौन सी है? तो जातिवाचक है। और पर्टिकुलर किसी कवि का नाम है कालिदास, तुलसीदास, महादेवी वर्मा, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के शब्द माने जाएंगे। ऐसे ही समझें पहाड़ और पर्वत में संज्ञा बताओ तो जातिवाचक, और पर्टिकुलर पहाड़ का नाम है हिमालय, अरावली, विंध्याचल, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। पहाड़ पर्वत जातिवाचक, हिमालय, अरावली, विंध्याचल व्यक्तिवाचक। सागर या नदी में संज्ञा बताओ तो जातिवाचक है, और सागर की जगह आ गया अरब सागर, लाल सागर, तो व्यक्तिवाचक हो जाएगी। नदी जातिवाचक है, लेकिन गंगा, यमुना, सरस्वती, नील, अमेजन पर्टिकुलर किसी नदी का नाम हो गया तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी। ऐसे बताएं कोचिंग शब्द में कौन सी संज्ञा होगी? जातिवाचक, लेकिन परिश्रम कोचिंग पर्टिकुलर नाम हो गया तो व्यक्तिवाचक। पब्लिकेशन जातिवाचक, मिश्रा पब्लिकेशन तो व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। अध्यापक, डॉक्टर, नेता, इनमें संज्ञा बताइए तो यहाँ पर हम जातिवाचक संज्ञा बताएंगे, लेकिन किसी का नाम हो गया राम, श्याम, सीता, गीता, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के शब्द हैं।
ऐसे ही मंत्री में संज्ञा जातिवाचक, तो प्रधानमंत्री में, मुख्यमंत्री में कौन सी होगी? ये भी जातिवाचक होंगे, क्योंकि दुनिया में प्रधानमंत्री भी अनेक हो सकते हैं, मुख्यमंत्री भी अनेक हो सकते हैं, मंत्री भी अनेक हो सकते हैं, तो ये जातिवाचक है। लेकिन पर्टिकुलर आ गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा, तो वहाँ पर इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाएगी। ऐसे ही जानवरों के नाम आते हैं, गाय, बैल, तोता, मैना, सभी में जातिवाचक संज्ञा मानी जाती है। पशु पक्षी, पशु पक्षियों के नाम हैं तो वे जातिवाचक संज्ञा में आ जाते हैं। गाय भी जातिवाचक है, राठी गाय भी जातिवाचक है, भैंस जातिवाचक, मुर्रा भैंस भी जातिवाचक है, क्योंकि गाय भी अपने समूह का प्रतिनिधित्व करती है, तो राठी गाय भी अनेक हो सकती हैं, समूह के रूप में आती हैं, तो गाय में जातिवाचक है, राठी गाय पूरे शब्द में जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। यहाँ इतना जरूर ध्यान रखेंगे, राठी गाय में अकेला राठी शब्द पूछेंगे कि यहाँ राठी क्या है, तो ये विशेषण है और ऐसे विशेषण को व्यक्तिवाचक विशेषण कहा जाता है। तो पूरे शब्द में राठी गाय में जातिवाचक संज्ञा है, अकेले राठी में पूछें तो वो व्यक्तिवाचक विशेषण माना जाएगा, संज्ञा पद नहीं होगा। ऐसे ही भैंस जातिवाचक, मुर्रा भैंस भी जातिवाचक है और मुर्रा यहाँ व्यक्तिवाचक विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है। लेकिन देखिए, यह मोहन की गाय है, ये पर्टिकुलर एक गाय विशेष के लिए प्रयुक्त हो गया, तो यहाँ उसे व्यक्तिवाचक के रूप में मान लिया जाएगा। ऐसे आप जातिवाचक और व्यक्तिवाचक में अंतर कर सकते हैं। समूह, जाति, वर्ग का नाम आए तो जातिवाचक, एक व्यक्ति, एक वस्तु या एक स्थान विशेष का नाम आए तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में उसे ले लिया जाएगा। अब चलते हैं <clears throat> भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं। तो देखिए, ऐसे संज्ञा शब्द जिनको हम हमारी वास्तविक आंखों से तो नहीं देख सकते हैं, परंतु मन से जिनका अनुभव किया जा सकता है। आंखों से नहीं देख सकते हैं लेकिन मन से जिनका अनुभव कर सकते हैं, उन सब नामों में हम भाववाचक संज्ञा मान लेते हैं, उनमें भाववाचक संज्ञा मानी जाती है। या यूं कहें गुण, भाव आदि के नाम को जो प्रकट करते हैं उनमें भाववाचक संज्ञा मानी जाती है। जैसे सुख, सुख शब्द में संज्ञा बताएं तो सुख को हम आंखों से नहीं देख सकते, केवल अनुभव कर सकते हैं कि ऐसा होता होगा। दुख शब्द में संज्ञा बताओ तो दुख भी प्रत्यक्ष रूप से देखा नहीं जा सकता, केवल अनुभूत पदार्थ है। तो ये सुख, दुख, बचपन, बुढ़ापा, अमीरी, गरीबी, दूरी, हंसी, सुंदरता, सौंदर्य, गति, भक्ति, दर्शन, प्यार, स्नेह, प्रेम सभी मन से अनुभूत होने वाले पदार्थ हैं, इसलिए इनमें भाववाचक संज्ञा मानी जाती है। ये सभी भाववाचक संज्ञा के पद हैं।
अब अगली चीज हम पढ़ते हैं, ये तो तीनों में अंतर हो गया, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। अब भाववाचक संज्ञा में कई बार प्रश्न आ जाते हैं कि यह भाववाचक संज्ञा है वो किससे बनी है, संज्ञा जातिवाचक से बनी है, सर्वनाम से बनी है, या विशेषण से बनी है, या क्रिया से बनी है, या अव्यय से बनी है, तो उनकी पहचान कैसे करें। तो भाववाचक संज्ञा शब्दों की रचना कैसे कैसे हो सकती है इसके बारे में पढ़ें। भाववाचक संज्ञा शब्दों की रचना प्रायः किसी जातिवाचक संज्ञा या सर्वनाम या विशेषण या क्रिया या अव्यय शब्दों में किसी न किसी प्रत्यय के जुड़ने से होती है। भाववाचक संज्ञा है वो पहले किसी जातिवाचक संज्ञा शब्द में, सर्वनाम में, विशेषण में, क्रिया में या फिर अव्यय शब्दों में हम कोई प्रत्यय जोड़ते हैं तो उससे जो नया शब्द बनता है उसमें भाववाचक संज्ञा मान ली जाती है। कैसी? देखिए, पहले हम लेते हैं जातिवाचक संज्ञा से निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द कैसे बन रहे हैं। देखिए, इसमें तीन कॉलम हैं। पहला है मूलतः जातिवाचक संज्ञा शब्द, फिर उसमें प्रत्यय जोड़ा गया है और प्रत्यय के जुड़ने से जो नया शब्द बनेगा वो भाववाचक संज्ञा को प्रकट करेगा। कैसे? शब्द है बच्चा, बच्चा में कौन सी संज्ञा होगी? तो जातिवाचक संज्ञा का शब्द है और इसमें प्रत्यय जोड़ दें पन तो नया शब्द बनेगा बचपन। बचपन में कौन सी संज्ञा होगी? भाववाचक हो जाएगी। ऐसे बूढ़ा जातिवाचक है और उसमें आपा प्रत्यय जोड़ दें तो क्या होगा? बुढ़ापा पद बनेगा जो भाववाचक संज्ञा को प्रकट करेगा। शब्द है मित्र, मित्र शब्द में कौन सी संज्ञा होती है? मित्र कोई भी हो सकता है तो जातिवाचक है और उसमें ता प्रत्यय जोड़ दें तो नया शब्द बना मित्रता, इसमें कौन सी संज्ञा होगी? तो ये भाववाचक संज्ञा हो जाती है। ऐसे पुरुष शब्द में संज्ञा जातिवाचक है और इसमें अ प्रत्यय जोड़ देते हैं तो नया शब्द बनेगा पौरुष। पौरुष में कौन सी संज्ञा होगी? तो ये भाववाचक संज्ञा को प्रकट करेगा। पशु शब्द में संज्ञा बताइए तो जातिवाचक है और त्व प्रत्यय जोड़ दिया, नया शब्द बना पशुत्व में कौन सी संज्ञा होगी? तो ये भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। तो ये बचपन, बुढ़ापा, यौवन, मित्रता, शत्रुता, पौरुष, पुरुषत्व, पशुत्व, इनमें कौन सी संज्ञा होती है? तो ये जातिवाचक संज्ञा से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द माने जाते हैं। फिर लेते हैं सर्वनाम से निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द। सर्वनाम से कैसे बनते हैं? इसमें भी तीन कॉलम है। पहला है मूलतः सर्वनाम शब्द है, फिर हम उसमें प्रत्यय जोड़ेंगे तो नया शब्द जो बनेगा उसमें भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी।
<clears throat> जैसे अपना, ये निजवाचक सर्वनाम शब्द है और इस अपना में तवय या पन प्रत्यय जोड़ देते हैं। तवय जोड़ेंगे तो अपनत्व बनेगा, पन जोड़ेंगे तो अपनापन बनेगा। अपनत्व अपनापन में कौन सी संज्ञा होगी? तो उत्तर होगा भाववाचक। ऐसे मम यानी मेरा या मेरी, ये मम एक सर्वनाम शब्द है, इसमें हम ता प्रत्यय या तवय प्रत्यय जोड़ देते हैं तो ता जुड़ने पर बनेगा ममता, तवय जुड़ने पर ममत्व। ममता ममत्व में कौन सी संज्ञा होगी? तो उत्तर होगा भाववाचक। ऐसे अहम, अहम यानी मैं, संस्कृत का शब्द है अहम, मैं, ये भी उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम शब्द है और इस अहम में जोड़ दिया कार प्रत्यय तो नया शब्द क्या बना? अहंकार बन गया। इसमें संज्ञा कौन सी होगी? तो भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। सर्व यानी सभी, ये भी एक सर्वनाम शब्द है और इसमें स्व प्रत्यय जोड़ दिया तो नया बना सर्वस्व। सर्वस्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो भाववाचक संज्ञा होगी। स्व यानी अपना, ये भी सर्व सर्वनाम शब्द है, इसमें त्वय प्रत्यय जोड़ते हैं तो स्वत्व बन जाता है जो कि भाववाचक संज्ञा में जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अपनत्व, अपनापन, ममता, ममत्व, अहंकार, सर्वस्व, स्वत्व सभी सर्वनाम से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द हैं। फिर देखिए तीसरी चीज आती है विशेषण से निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द। तीन कॉलम है इसमें भी, पहले मूलतः विशेषण शब्द, फिर प्रत्यय और फिर भाववाचक संज्ञा शब्द। पहला है अमीर गरीब, ये कैसे शब्द हैं? तो ये विशेषण हैं। इनमें हम ई प्रत्यय जोड़ेंगे। अमीर में ई जुड़ने पर अमीरी और गरीब में ई जोड़ने पर गरीबी बना, तो अमीर गरीब विशेषण है और अमीरी गरीबी विशेषण से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द हैं। ऐसे सुंदर मधुर ये विशेषण शब्द हैं, इनमें ता प्रत्यय जोड़ देंगे तो सुंदर से सुंदरता, मधुर से मधुरता, ये भाववाचक संज्ञा में चली जाएंगी। इसी सुंदर या मधुर विशेषण में हम यह प्रत्यय जोड़ते हैं तो सुंदर में यह जोड़ेंगे तो सौंदर्य, मधुर में यह जोड़ेंगे तो माधुर्य बन जाएगा। सौंदर्य माधुर्य भी भाववाचक संज्ञा के पद माने जाएंगे। विशेषण है बड़ा छोटा और इसमें प्रत्यय जोड़ रहे हैं पन। बड़ा में पन जोड़ेंगे तो बड़प्पन, छोटा में पन जोड़ेंगे तो छोटपन। इनमें कौन सी संज्ञा होगी? तो ये भाव को प्रकट कर रहे हैं, भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। ऐसे अच्छा बुरा ये भी विशेषण है, अच्छा लड़का बुरा लड़का, और इनमें प्रत्यय जोड़ दिया आई, अच्छा से आई, बुरा से बुराई, ये भाववाचक संज्ञा शब्द हो जाएंगे।
मीठा एक विशेषण शब्द है, मीठा पानी, मीठा दूध, और इसमें प्रत्यय जोड़ रहे हैं आस, तो नया पद बना मिठास। ये कौन सी संज्ञा में जाएगा? भाववाचक संज्ञा को प्रकट करेगा। तो यहाँ आप देख रहे हैं अमीरी, गरीबी, सुंदरता, मधुरता, सौंदर्य, माधुर्य, बड़प्पन, छुटपन, अच्छाई, बुराई, मिठास, सभी विशेषण से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द आ रहे हैं। फिर है धातु या क्रिया से निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द। धातु से क्रिया से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द। इसमें पहले मूल रूप से धातु या क्रिया है, फिर उसमें प्रत्यय जोड़ेंगे और नया शब्द बनेगा, वो भाववाचक संज्ञा में चला जाएगा। जैसे घबरा धातु या घबराना क्रिया, इसमें जोड़ दिया आहट प्रत्यय, तो नया शब्द क्या बना? घबराहट। घबराहट क्या है? ये भाववाचक संज्ञा शब्द है। सज धातु या सजना क्रिया, प्रत्यय जोड़ा आवट, तो नया पद बना, नया शब्द बना सजावट, इसमें संज्ञा होगी भाववाचक। मिल धातु या मिलना क्रिया, प्रत्यय जोड़ते हैं आवट जोड़ दें या आप जोड़ दें। मिल में आवट जोड़ेंगे तो मिलावट बनेगा, आप जोड़ेंगे तो मिलाप बनेगा। और मिलावट मिलाप कैसे शब्द माने जाएंगे? भाववाचक संज्ञा शब्द होंगे। ऐसे खेलना एक क्रिया है, इस खेलना क्रिया में अप्रत्यय जोड़ते हैं तो खेल बन जाता है। दौड़ना एक क्रिया है और दौड़ना में अप्रत्यय जोड़ेंगे तो दौड़ बनेगा। खेल, दौड़, ऐसे मार, काट, <clears throat> इनमें कौन सी संज्ञा होगी? तो इनमें भी भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। दृश्य धातु है, दृश्य धातु में अन प्रत्यय जोड़ते हैं। संस्कृत के अनुसार ल्युट प्रत्यय है, हिंदी के अनुसार अन प्रत्यय है। दृश्य में अन जोड़ेंगे तो सब बनेगा दर्शन, और दर्शन में संज्ञा कौन सी होगी? भाववाचक होगी। ध्यान दें, जहां पर भी हम अन प्रत्यय जोड़ते हैं, अन प्रत्यय से जुड़ा हुआ बना हुआ जो शब्द है वो हमेशा भाववाचक संज्ञा शब्द ही माना जाता है। दृश्य से दर्शन हो गया। मृ या भ्री दो धातु हैं, भ्री से अन प्रत्यय जोड़ेंगे तो भरण बनेगा और मृ से अन प्रत्यय जोड़ेंगे तो मरण बनेगा। ऐसे ही व्याकरण शब्द में संज्ञा बताओ तो इसकी भी आप रचना देख सकते हैं। वी और आ दो तो उपसर्ग हैं, क्री धातु है और अन प्रत्यय से बना हुआ है, तो व्याकरण भी मूलतः भाववाचक संज्ञा शब्द ही माना जाता है। ऐसे गम धातु है, उसमें ती प्रत्यय जोड़ेंगे तो नया शब्द बनेगा गति। जहां भी ती संस्कृत के अनुसार तीन प्रत्यय, हिंदी के अनुसार ती प्रत्यय जुड़ता है, उससे बने हुए शब्द भी भाववाचक संज्ञा में जाते हैं। अन प्रत्यय और ती प्रत्यय, गम से गति, भज धातु में ती जोड़ें तो भक्ति, तो गति, मति, भक्ति, शक्ति, उन्नति, ये भी भाववाचक संज्ञा को प्रकट करने वाले पद होंगे।
ऐसे हरि धातु, भ्री धातु, ध्री धातु, मृ धातु, इनमें हम ए प्रत्यय जोड़ते हैं। संस्कृत के अनुसार घ प्रत्यय, हिंदी के अनुसार ए प्रत्यय जोड़ेंगे। हरि में ए जोड़ेंगे तो हार बनेगा, भ्री से भार बनेगा, ध्री से धार बनेगा, मृ से मार बनेगा। इनमें कौन सी संज्ञा मानी जाए तो ये भी भाववाचक संज्ञा को प्रकट कर रहे हैं। ऐसी धातु है श्री, इस श्री धातु में ए प्रत्यय जोड़ेंगे तो सार बनता है और सम उपसर्ग और जोड़ दें तो संसार बन जाएगा। सम उपसर्ग है, श्री धातु है, ए प्रत्यय है, उससे संसार बना है, तो संसार में संज्ञा बताओ तो ये भी भाववाचक संज्ञा शब्द माना जाएगा। ऐसे देखिए, लिख धातु या लिखना क्रिया है, आवट प्रत्यय जोड़ेंगे तो लिखावट बनेगा। कमाना क्रिया है, पढ़ना क्रिया है, इनमें आई जोड़ दें, कमाना से कमाई, पढ़ना से पढ़ाई, कमाई पढ़ाई में संज्ञा बताओ तो भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। काटना क्रिया में आई प्रत्यय जोड़ते हैं तो नया शब्द कटाई बन जाता है, कटाई में कौन सी संज्ञा होगी, ये भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। तो ये सभी क्रिया या धातु से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द प्राप्त हो रहे हैं। फिर है अव्यय से निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द। अव्यय शब्द हैं, पहले मूलतः आपको अव्यय शब्द मिलेगा, फिर उसमें हम प्रत्यय जोड़ेंगे, उससे जो नया शब्द बनेगा वो भाववाचक संज्ञा शब्द माना जाएगा। जैसे दूर एक अव्यय शब्द है, इसमें ई प्रत्यय जोड़ देते हैं तो दूरी बना, नज़दीक में ई जुड़ने पर नज़दीकी बना, समीप अव्यय में यह प्रत्यय जोड़ेंगे तो सामीप्य बनेगा, समीप में ता प्रत्यय जोड़ेंगे तो समीपता बनेगा, निकट शब्द में ता जोड़ेंगे तो निकटता बनेगा। तो ये शब्द आपके सामने है, दूरी, नज़दीकी, सामीप्य, समीपता, निकटता, ये सभी अव्यय शब्दों से बने हुए भाववाचक संज्ञा शब्द माने जाते हैं। तो इस तरीके से भाववाचक संज्ञा शब्दों की रचना जातिवाचक संज्ञा से भी हो सकती है, सर्वनाम से भी हो सकती है, विशेषण से भी हो सकती है, क्रिया से भी हो सकती है, तो अव्यय शब्दों से भी हो सकती है। अब आते हैं, कुछ पद ऐसे भी होते हैं जिनमें प्रायः प्रत्यय होता नहीं है, फिर भी वे भाववाचक संज्ञा को प्रकट करते हैं। ऐसे शब्दों में हम स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा मान लेते हैं। तो स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा शब्द क्या है? तो देखिए, कुछ भाववाचक संज्ञा शब्द ऐसे भी प्राप्त होते हैं जिनमें कोई भी प्रत्यय नहीं जुड़ा होता है, कोई प्रत्यय जुड़ा हुआ नहीं होता। ऐसे शब्द ही स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा शब्द माने जाते हैं। उनमें कोई प्रत्यय नहीं होता, लेकिन केवल भाव होता है, आंखों से हम उनको देख नहीं सकते, मन से अनुभव किया जाता है, तो वे स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा शब्द हैं। जैसे सुख, दुख, प्रेम, प्यार, स्नेह, दुलार, भूख, प्यास, ये सभी मन से अनुभूत पदार्थ हैं, कोई प्रत्यय नहीं है इनमें, फिर भी इनमें संज्ञा कौन सी है? भाववाचक है। ऐसे पदों को हम स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा शब्द कह देते हैं। तो देखिए ऊपर हमने पढ़ा विशेषण में प्रत्यय जोड़ते हैं तो भाववाचक संज्ञा पद बन जाता है। यहाँ पर उल्टा होगा, ये स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा शब्द हैं, इनमें यदि कोई प्रत्यय जोड़ा जाएगा तो फिर उससे जो नया शब्द बनेगा वो विशेषण शब्द बन जाएगा। इनमें यदि प्रत्यय जोड़ेंगे तो उससे जो पद बनेगा वो विशेषण शब्द में जाएगा। इन स्वतंत्र भाववाचक संज्ञा शब्दों के साथ कोई भी प्रत्यय जोड़ दिया जाता है तो उससे बनने वाला नया शब्द विशेषण शब्द माना जाता है। कैसे? देखिए सुख शब्द है, भाववाचक संज्ञा का है, और इसमें हम ई प्रत्यय जोड़ देंगे तो नया शब्द क्या बनेगा? सुखी बनेगा। ये सुखी शब्द कैसा पद होगा व्याकरण के अनुसार? तो ये विशेषण शब्द माना जाएगा। सुखी परिवार, तो यहाँ परिवार की विशेषता सुखी शब्द बता रहा है तो सुखी विशेषण शब्द हो गया। ऐसे दुख भाववाचक है, ई प्रत्यय जोड़ेंगे तो दुखी बनेगा, वो विशेषण शब्द माना जाएगा। प्रेम भाववाचक संज्ञा शब्द है, उसमें ई जोड़ दिया प्रेमी बना, तो ये प्रेमी विशेषण के रूप में प्रयुक्त होगा। प्यार भाववाचक है, उसमें आ जोड़ दिया प्यारा बना, तो ये भी विशेषण बन गया। दुलार ये भी भाववाचक है, उसमें आ जोड़ दिया दुलारा बना, तो दुलारा विशेषण पद के रूप में काम में लिया जाएगा। स्नेह भाववाचक संज्ञा शब्द है, उसमें ई प्रत्यय जोड़ेंगे तो स्नेही बनेगा, ये विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो जाएगा। ऐसे ही भूख भाववाचक है, आ प्रत्यय जोड़ेंगे भूखा बनेगा तो विशेषण हो गया, भूखा बालक। प्यास भाववाचक है, आ प्रत्यय जोड़ेंगे तो प्यासा विशेषण शब्द के रूप में बनेगा। ऐसे अन्य जो भाववाचक हैं उनमें भी हम ऐसे प्रत्यय जोड़ सकते हैं। संसार भाववाचक संज्ञा का शब्द है, उसमें इक प्रत्यय जोड़ते हैं तो सांसारिक बनेगा, ये सांसारिक विशेषण के रूप में प्रयुक्त माना जाएगा। ऐसे इतिहास से ऐतिहासिक, तो इतिहास भाववाचक और ऐतिहासिक जो शब्द है वो क्या हो जाएगा, विशेषण के रूप में प्रयुक्त माना जाएगा। ये संज्ञा के तीन प्रमुख भेद आपके सामने हुए, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा के रूप में अपने पास में आए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं संज्ञा के अन्य भेद। देखिए अभी शुरू में बताया था अंग्रेजी व्याकरण में संज्ञा के नाउन के पांच भेद माने जाते हैं।
There are five kinds of a noun, पांच भेद होते हैं। पांच कौन कौन से होते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा जिसको प्रॉपर नाउन कहते हैं, एक जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन, और भाववाचक संज्ञा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। दो अलग और नाउन होती हैं, एक कलेक्टिव नाउन और एक मटेरियल नाउन। इस अंग्रेजी को आधार बना करके हिंदी व्याकरण में भी कुछ विद्वानों के द्वारा संज्ञा के पांच भेद मान लिए गए हैं, लेकिन वे पांच मुख्य में हम शामिल नहीं कहेंगे, इनको हम अन्य भेदों के नाम से पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि मूलतः ये जातिवाचक संज्ञा के ही उपभेद होते हैं, अलग से मुख्य भेद नहीं होते, ये जातिवाचक संज्ञा के उपभेद माने जाते हैं, उपभेद के अंतर्गत इनको पढ़ा जाता है। लेकिन उन विद्वानों को आधार मानकर हम थोड़ा सा अलग अन्य भेदों में इनको ले रहे हैं। देखिए कैसे संज्ञा के अन्य भेद। अंग्रेजी व्याकरण में संज्ञा के पांच भेद माने जाते हैं। इस आधार पर हिंदी व्याकरण में भी कुछ विद्वानों के द्वारा संज्ञा के निम्नलिखित दो अन्य भेद भी स्वीकार कर लिए जाते हैं। पांच भेदों के आधार पर दो भेद, एक समुदायवाचक संज्ञा जिसको अंग्रेजी में कलेक्टिव नाउन कहते हैं, दूसरा द्रव्यवाचक संज्ञा जिसे मटेरियल नाउन के नाम से पुकारा जाता है। अब इन दोनों की पहचान कैसे करते हैं? देखिए, सबसे पहले लेते हैं समुदायवाचक संज्ञा। ये संज्ञा कहाँ पर होती है? कुछ शब्द ऐसे अपने पास में आ जाते हैं जो किसी समूह की स्थिति को प्रकट करते हैं, उनको सुनते ही समूह का बोध हमें होने लगता है। तो जो समूह की स्थिति का बोध कराते हैं उनमें ही समुदायवाचक संज्ञा मानी जाती है। कैसे? ऐसे संज्ञा शब्द जो किसी समूह की स्थिति को प्रकट करते हैं उनमें समुदायवाचक संज्ञा मानी जाती है। जैसे कक्षा छात्रों का समूह है, सैनिकों का समूह सेना, सांसदों का समूह है संसद, सभा, भीड़, कुंज, पेड़ पौधों का समूह है वो कुंज है, अनाज का ढेर है, मंडल या मंडली शब्द होता है, अच्छे लोगों का समूह है जत्था है, बुरे लोगों का समूह है गिरोह कहलाता है, ऐसे अंगूरों का, चाबियों का गुच्छा, खिलाड़ियों की टीम, दल या टोली, ये ऐसे शब्द हैं जो किसी न किसी समूह को प्रकट कर रहे हैं। तो इनमें कौन सी संज्ञा मानी जाएगी? इनमें सभी में समुदायवाचक संज्ञा कलेक्टिव नाउन मान ली जाती है। तो फिर द्रव्यवाचक संज्ञा कहाँ होती है? देखिए, द्रव्य या पदार्थ होता है उसकी तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। तो द्रव्य या पदार्थों की तीनों अवस्थाओं में से किसी भी अवस्था के नाम को प्रकट करने वाले शब्दों में द्रव्यवाचक संज्ञा मानी जाती है।
या दूसरे शब्दों में सीखना चाहें तो हम यूं कह सकते हैं कि कोई एक पदार्थ है, उससे अगर दूसरी कोई वस्तु बना ली जाती है, दूसरी कोई <clears throat> दूसरा कोई पदार्थ बना लिया जाता है, तो किसी पदार्थ से अगर दूसरा पदार्थ बनता है तो जो पहला मूल पदार्थ है उसमें द्रव्यवाचक संज्ञा मान ली जाएगी। तो इससे वो हम पढ़ सकते हैं कि सामान्यतः जिस पदार्थ से किसी अन्य वस्तु का निर्माण हो जाता है तो उस पदार्थ के नाम में द्रव्यवाचक संज्ञा मानी जाती है। पदार्थ की अवस्थाएं हैं ठोस, द्रव और गैस। इनके नाम आ रहे हैं सोना, चांदी, सीसा, जस्ता, लोहा, पत्थर, लकड़ी, ऊन। ये सभी ठोस अवस्था को प्रकट करने वाले शब्द हैं। अब सोना चांदी से आभूषण बनाए जाते हैं, पत्थर लकड़ी से मकान फर्नीचर हम बना सकते हैं, ऊन से स्वेटर आदि बना सकते हैं। तो ये अन्य पदार्थ की रचना में, निर्माण में उपयोगी हो गए, तो इनमें द्रव्यवाचक संज्ञा मानी जाएगी। ऐसी द्रव अवस्था तरल अवस्था में है तेल, दूध, घी, शहद, पानी, छाछ, पारा, इनमें कौन सी संज्ञा मानेंगे? तो ये सभी द्रव अवस्था के पद हैं, तो द्रव्यवाचक संज्ञा में आ जाएंगे। गैस में चले तो हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इनमें कौन सी संज्ञा मानेंगे? तो ये भी द्रव्यवाचक संज्ञा के शब्द माने जाएंगे। लेकिन जैसा अभी मैंने आपको बताया था कि ये मुख्य भेदों में नहीं आते हैं, जातिवाचक संज्ञा के उपभेदों में ही इन दोनों को शामिल किया जाता है। तो देखिए, संज्ञा के उपर्युक्त दोनों भेद मूलतः जातिवाचक संज्ञा के ही उपभेद माने जाते हैं। ये जातिवाचक संज्ञा के ही उपभेद हैं। अतः परीक्षा में समुदायवाचक या द्रव्यवाचक विकल्प नहीं है तो फिर हम इन शब्दों में जातिवाचक संज्ञा को ही सही उत्तर मान सकते हैं। अगर ये ऑप्शन है समुदायवाचक, जात द्रव्यवाचक, तब तो उसको सही उत्तर मानना है, लेकिन वो विकल्प नहीं है, तीन भेदों पर आधारित प्रश्न बनता है, तो फिर इनमें जातिवाचक संज्ञा को सही उत्तर मान लिया जाएगा। कैसे? देखिए, एक प्रश्न आ गया कि दल शब्द में कौन सी संज्ञा है। अब ऑप्शन दिए हुए व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, समुदायवाचक। तो दल समूह को प्रकट कर रहा है, तो यहाँ हम समुदायवाचक को सही उत्तर मान लेंगे। लेकिन इसी प्रश्न में ऑप्शन अपने पास में आ रहे हैं व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, इनमें से कोई नहीं, तो इनमें समुदायवाचक विकल्प ही नहीं आया, तो फिर यहाँ पर जातिवाचक को सही उत्तर मान लिया जाएगा, क्योंकि समुदायवाचक जातिवाचक का ही एक उपभेद है। ऐसे ही देखिए, लोहा शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो ऑप्शन है व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक। तो यहाँ लोहा एक पदार्थ है तो उत्तर हो जाएगा द्रव्यवाचक। प्रश्न यही है, ऑप्शन अपने पास में है व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर द्रव्यवाचक ऑप्शन में ही नहीं है तो फिर यहाँ हम जातिवाचक को सही उत्तर मान लेंगे। तो इन दोनों में अगर मुख्य जो उपभेद दिया हुआ है तब तो उपभेद को सही मानना है, उपभेद नहीं दिया हुआ है तो मूल जातिवाचक भेद को सही उत्तर मान लिया जाएगा। ये दो अन्य भेद संज्ञा के प्राप्त हो जाते हैं। अब हम लेते हैं संज्ञा से संबंधित कुछ अन्य विशेष नियम। संज्ञा है उसमें कुछ और बातों का भी हमें ध्यान रखना होगा। वो और बातें क्या है, इसके भी अलग-अलग नियम प्राप्त हो रहे हैं। पहला नियम है जातिवाचक संज्ञा का कोई शब्द है, मान लीजिए अपने पास जातिवाचक संज्ञा का कोई शब्द है, उसका हम वाक्य में प्रयोग करते हैं। वाक्य प्रयोग में यदि वो एक व्यक्ति विशेष के नाम को प्रकट करने लग जाता है तो फिर उनमें जातिवाचक नहीं व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। देखिए नियम, जातिवाचक संज्ञा का कोई शब्द यदि वाक्य प्रयोग में किसी एक व्यक्ति विशेष के नाम को प्रकट करने लगता है तो वहां उसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाती है। मूलतः जातिवाचक है लेकिन एक व्यक्ति का नाम आने लग जाता है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाएगी। कैसे, देखिए उदाहरण। मूलतः जातिवाचक संज्ञा शब्द है पहली कॉलम में, दूसरे में है वाक्य में प्रयोग कर रहे हैं तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग होगा। कैसे, आपसे पूछा गया नेताजी शब्द में संज्ञा बताओ, नेताजी में कौन सी संज्ञा है, तो उत्तर होगा जातिवाचक। लेकिन वाक्य आ गया कि नेताजी ने जय हिंद का नारा दिया था, नेताजी ने जय हिंद का नारा दिया था। यहाँ नेताजी में कौन सी संज्ञा है, तो यहाँ नेताजी सुभाष चंद्र बोस एक व्यक्ति विशेष का नाम प्रकट होगा, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। अकेला शब्द आता है तो जातिवाचक संज्ञा सही उत्तर होगा, लेकिन ये वाक्य आ गया तो फिर व्यक्तिवाचक को सही उत्तर मान लिया जाएगा। ऐसे पूछा सरदार में कौन सी संज्ञा है, तो उत्तर होगा जातिवाचक। अब वाक्य आ रहा है राजस्थान के एकीकरण में सरदार का महत्वपूर्ण योगदान था। यहाँ सरदार में कौन सी संज्ञा है, तो ये सरदार कौन है, वल्लभ भाई पटेल, एक व्यक्ति विशेष का नाम होगा, तो इस सरदार में व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। अकेला शब्द है तो जातिवाचक, लेकिन वाक्य में आ गया तो ये व्यक्तिवाचक के रूप में माना जाएगा।
ऐसी चाचा, नेहरू, पंडित जी, इनमें कौन सी संज्ञा होगी? तो ये जातिवाचक संज्ञा के शब्द हैं। लेकिन वाक्य में प्रयोग करके दे दिया कि चाचा या नेहरू या पंडित जी भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, तो यहाँ चाचा कौन है, नेहरू कौन है, पंडित जी कौन है? जवाहरलाल नेहरू। एक व्यक्ति विशेष हो गया, इसलिए संज्ञा कौन सी होगी? व्यक्तिवाचक मानी जाएगी। ऐसी गांधी शब्द में संज्ञा बताइए, बापू शब्द में संज्ञा बताइए, तो इनमें जातिवाचक संज्ञा मानी जाती है। वाक्य में प्रयोग करके अब दे दिया कि गांधी या बापू सत्य व अहिंसा के पुजारी थे, तो यहाँ गांधी शब्द में, बापू शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो ये महात्मा गांधी एक व्यक्ति को प्रकट कर रहा है, इसलिए इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। तो जातिवाचक संज्ञा का कोई शब्द है उसका वाक्य में प्रयोग कर दिया गया है और वाक्य प्रयोग में वह एक व्यक्ति के नाम को प्रकट कर रहा है, तो उनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाती है। अब चलते हैं दूसरे नियम पर। दूसरा नियम अपने पास में है, वो क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा का कोई शब्द है उसका वाक्य में प्रयोग कर देते हैं और वाक्य में प्रयोग करने पर यदि वह शब्द अपने जैसी विशेषता गुण को प्रकट करने लग जाता है तो फिर उसमें जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। देखिए नियम, व्यक्तिवाचक संज्ञा का कोई शब्द यदि वाक्य प्रयोग में अपने समान गुण या विशेषता को प्रकट करने लगता है तो वहां उस शब्द में जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी, व्यक्तिवाचक नहीं जातिवाचक संज्ञा होगी। कैसी? देखिए इसमें भी दो कॉलम है। पहला है मूलतः व्यक्तिवाचक संज्ञा का शब्द है, लेकिन वाक्य प्रयोग करते ही वो जातिवाचक में चला जाएगा। कैसे? आपसे पूछा गया कि कश्मीर शब्द में कौन सी संज्ञा है, तो कश्मीर एक राज्य विशेष, राजधानी विशेष का नाम हो गया, तो इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अब वाक्य में आ गया उदयपुर राजस्थान का कश्मीर है, यहाँ का रेखांकित पद है कश्मीर, इसमें संज्ञा बताओ, तो उदयपुर कश्मीर नहीं है लेकिन कश्मीर के जैसा है, ऐसी कश्मीर की विशेषता उदयपुर में प्राप्त हो रही है, तो समान विशेषता होने के कारण इस कश्मीर में जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। अकेला शब्द है तो व्यक्तिवाचक सही उत्तर होगा और ये वाक्य आ गया तो फिर वहां जातिवाचक को सही उत्तर माना जाएगा। ऐसे शेक्सपियर में कौन सी संज्ञा होगी? एक कवि विशेष है, लेखक विशेष है, तो व्यक्तिवाचक है। लेकिन वाक्य आ गया कालिदास भारत का शेक्सपियर है, कालिदास को भारत का शेक्सपियर माना जाता है, यहाँ शेक्सपियर में कौन सी संज्ञा होगी? तो वो जातिवाचक संज्ञा शब्द माना जाएगा। ऐसे गंगा में कौन सी संज्ञा है? एक नदी विशेष का नाम है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा पद है। लेकिन वाक्य आ गया राधा तो गंगा है, अब गंगा नहीं है, गंगा के जैसी पवित्र है, ऐसा हम मान लेंगे, भाव आ जाएगा। तो राधा तो गंगा के जैसी है, तो ये गंगा जातिवाचक संज्ञा का शब्द माना जाएगा।
ऐसे सीता सावित्री में कौन सी संज्ञा होगी? व्यक्तिवाचक। लेकिन वाक्य में आ गया भारत में आज भी घर घर में सीता और सावित्री पाई जाती हैं। यहाँ सीता और सावित्री में संज्ञा बताओ तो उत्तर जातिवाचक सही होगा, व्यक्तिवाचक नहीं। ऐसे ही विभीषण जयचंद में कौन सी संज्ञा है? तो उत्तर है व्यक्तिवाचक, क्योंकि एक व्यक्ति विशेष का नाम हो सकता है। लेकिन वाक्य आ गया मोहन तो विभीषण निकला, मोहन तो जयचंद निकला, तो वो विभीषण जयचंद के जैसा निकला, ऐसा भाव है। तो ऐसा भाव होने के कारण, समान विशेषता होने के कारण विभीषण जयचंद में यहाँ जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। तो ये चीज होगी। व्यक्तिवाचक संज्ञा का कोई शब्द है उसका वाक्य में प्रयोग करते हैं, वाक्य में प्रयोग करने पर यदि वो अपने समान गुण विशेषता को प्रकट करने लग जाता है तो फिर वहां उसमें जातिवाचक संज्ञा मान ली जाती है। तीसरा विशेष नियम, तीसरा नियम क्या है? व्यक्तिवाचक एवं भाववाचक संज्ञा शब्दों की ये विशेषता होती है कि ये शब्द हमेशा एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं। कोई भी व्यक्तिवाचक संज्ञा का शब्द होता है या भाववाचक संज्ञा शब्द होता है वो हमेशा एक वचन में ही प्रयुक्त होता है। यदि मान लीजिए हमने बहुवचन में इनका प्रयोग कर दिया है तो फिर वहां इनमें संज्ञा बदल जाएगी और बहुवचन में आते ही इनको जातिवाचक संज्ञा में माना जाएगा। नियम क्या है? व्यक्तिवाचक एवं भाववाचक संज्ञा शब्द सदैव एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं, एक वचन में आते हैं। यदि इनको बहुवचन में प्रयुक्त कर दिया जाता है तो वहां इनमें जातिवाचक संज्ञा मान ली जाती है। कैसे? जैसे आपसे पूछा जयचंद में संज्ञा बताओ तो व्यक्तिवाचक, विभीषण, अशोक इनमें संज्ञा बताइए तो व्यक्तिवाचक है। लेकिन ओकारांत बहुवचन में इनको लिख दिया, ओकारांत बहुवचन अंत में ओ हो, जैसे जयचंद से जयचंदों, विभीषण से विभीषणों, अशोक से अशोकों, इनमें संज्ञा बताइए तो वहां पर जातिवाचक संज्ञा सही उत्तर माना जाएगा। ऐसे ही दूरी शब्द में कौन सी संज्ञा है तो भाववाचक, चोरी में संज्ञा भाववाचक, प्रार्थना में संज्ञा भाववाचक, एक वचन में है तो भाववाचक सही उत्तर होगा। अब इनका बहुवचन बना दें, दूरी से दूरियां, चोरी से चोरियां, प्रार्थना से प्रार्थनाएं। अब संज्ञा बताइए तो फिर इनमें जातिवाचक संज्ञा को सही उत्तर माना जाएगा। तो व्यक्तिवाचक या भाववाचक संज्ञा का कोई शब्द है और उसको हम ओकारांत बहुवचन में लिख देते हैं तो ओकारांत बहुवचन में आते ही या बहुवचन में आते ही वो शब्द कौन सी संज्ञा में चले जाएंगे? जातिवाचक संज्ञा में चले जाते हैं।
चौथा नियम है, यदि कोई विशेषण शब्द है और उस विशेषण शब्द को भी ओकारांत बहुवचन में लिख दिया जाता है, विशेषण को ओकारांत बहुवचन बना देते हैं, तो वहां वो विशेषण नहीं रहता, वहां विशेषण शब्द नहीं होकर के जातिवाचक संज्ञा शब्द मान लिया जाता है। कैसे? देखिए उदाहरण, आपसे पूछा गया कि अमीर गरीब ये क्या है, तो ये मूलतः विशेषण शब्द हैं, लेकिन अमीर से बना दें अमीरों, गरीब से गरीबों, इनमें क्या विशेषता हो गई, तो ये जातिवाचक संज्ञा के शब्द बन गए हैं। अमीर विशेषण, अमीरों जातिवाचक संज्ञा शब्द, गरीब विशेषण है और गरीबों में जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। ऐसे बेईमान विशेषण है और बेईमानू ये जातिवाचक संज्ञा का शब्द होगा। ईमानदार विशेषण है और ईमानदारू, ईमानदारू में क्या विशेषता आ गई, ये जातिवाचक संज्ञा का शब्द बन गया। ऐसे आप देखिए, छोटा या छोटे, बड़ा या बड़े, ये भी विशेषण है। अब इनको ओकारांत बहुवचन बना दिया, छोटा छोटे से छोटू और बड़ू, इनमें क्या विशेषता आ गई है, तो ये यहाँ जातिवाचक संज्ञा शब्द बन गए हैं। पर <clears throat> पहले पत्र लिखते थे उसमें अपन बोलते हैं बड़ों को प्रणाम, छोटों को प्यार, तो यहाँ बड़ों छोटों ये क्या हो गया है, तो ये जातिवाचक संज्ञा के शब्द मान लिए जाते हैं। फिर अगला नियम देखिए, यदि कोई क्रियावाचक शब्द अपने पास में है और उस क्रियावाचक शब्द को भी हम ओकारांत बहुवचन के रूप में, अंत में ओ हो, उस ओकारांत बहुवचन के रूप में लिख देते हैं, तो वहां उनको क्रियापद नहीं मान करके जातिवाचक संज्ञा पद मान लिया जाता है। कैसे? देखिए, रोतों को हंसाओ, हंसतों को मत रुलाओ। यहाँ रेखांकित पद रोतों हंसतों ये क्या है, तो ये मूलतः रोना से रोतों बना है, हंसना से हंसतों बना है, लेकिन ये क्रिया नहीं है, ये यहाँ जातिवाचक संज्ञा के शब्द माने जाएंगे। ऐसे सोतों को मत जगाओ, यहाँ सोतों क्या है, तो ये सोए हुए लोग हैं, तो इनमें भी जातिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। तो कोई भी क्रिया रोना, हंसना, सोना ये क्रियाएं हैं, लेकिन इनको ओकारांत बहुवचन लिख दिया, रोतों, हंसतों, सोतों, तो ये जातिवाचक संज्ञा के शब्द बन गए हैं। अगला नियम आपके पास में है, यदि कोई क्रियावाचक शब्द है वो वाक्य के आरंभ में कर्ता कारक के रूप में लिखा हुआ है, कर्ता कारक के रूप में वाक्य में लिख देते हैं, तो वहां पर उसे क्रियापद नहीं मान करके एक संज्ञा शब्द माना जाता है और ऐसी संज्ञाओं को हम क्रियार्थक संज्ञा के नाम से पुकारते हैं। कैसे?
देखिए, एक वाक्य दे दिया कि दौड़ना एक अच्छा व्यायाम है, दौड़ना एक अच्छा व्यायाम है। दौड़ना को रेखांकित कर दिया और पूछा रेखांकित पद व्याकरण के अनुसार क्या है। ऑप्शन है संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है या क्रिया है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, इनमें से उत्तर छांटिए। तो दिखने में ये क्रिया के जैसा दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ ये क्रियापद नहीं, ये संज्ञा पद के रूप में इसका प्रयोग हुआ है और ऐसी संज्ञाओं को हम क्रियार्थक संज्ञा के नाम से पुकारते हैं। तो दौड़ना संज्ञा है और होना यहाँ पर क्रियापद है। ऐसी घूमना स्वास्थ्य के लिए लाभप्रद है, यहाँ घूमना क्या है, तो ये भी संज्ञा पद है और कौन सी संज्ञा मान लेंगे, क्रियार्थक संज्ञा कहेंगे। पढ़ना और पढ़ाना मेरी नियमित आदत है, पढ़ना पढ़ाना क्या है, तो ये संज्ञा पद माने जाएंगे, क्रियापद नहीं। ऐसी पीना एक बुरी आदत है, तो यहाँ पीना क्या है, तो पीना भी संज्ञा है और कौन सी संज्ञा होगी, क्रियार्थक संज्ञा के नाम से पुकारा जाएगा। क्या पीना, शराब पीना, दूध आदि पीना नहीं, शराब पीना एक बुरी आदत है। अगला नियम देखते हैं। आपके पास कुछ शब्द आ गए, ममता, समता, एकता। पूछ लिया जाए इनमें कौन सी संज्ञा होगी, ममता में, समता में, एकता में, ऐसे नाम आ जाते हैं, इनमें कौन सी संज्ञा मानी जाए। अब मूल रूप से देखें तो मम सर्वनाम से ता प्रत्यय जुड़ करके ममता बना है, सम विशेषण से समता बना है, एक विशेषण से एकता बना है। तो ये मूल रूप से भाववाचक संज्ञा के शब्द माने जाते हैं। इनमें हमें अगर अकेला शब्द देकर के प्रश्न पूछा जाता है तो भाववाचक संज्ञा को सही उत्तर मानना है। लेकिन वाक्य में प्रयोग कर दिया गया और वाक्य में ये किसी एक स्त्री विशेष के नाम को प्रकट करते हुए दिखाई दें तो फिर उनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाएगी। कैसे देखिए, ममता, समता, एकता जैसे शब्दों में मूलतः भाववाचक संज्ञा मानी जाती है, मूल संज्ञा है भाववाचक, परंतु वाक्य प्रयोग में यदि ये शब्द किसी स्त्री विशेष के नाम को प्रकट कर रहे हों तो वहां इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मान ली जाएगी। कैसे देखिए, आपसे प्रश्न के अनुसार सीधा शब्द देकर के पूछा जा रहा है, ममता शब्द में कौन सी संज्ञा होगी, तो वहां उत्तर होगा भाववाचक। अकेले शब्द में है तो उत्तर भाववाचक माना जाएगा। लेकिन वाक्य आ गया, माँ की ममता अनुपम होती है, यहाँ ममता में कौन सी संज्ञा होगी, तो ये भी ममत्व का भाव है तो भाववाचक होगी। अब वाक्य आ गया, ममता एक अच्छी लड़की है, यहाँ ममता में कौन सी संज्ञा होगी, तो ये एक स्त्री लड़की विशेष का नाम हो गया, तो इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी।
ऐसी एकता शब्द में कौन सी संज्ञा है? अकेले शब्द में पूछा तो भाववाचक ही उत्तर देना है। वाक्य में आ गया अनेकता में एकता भारत की विशेषता है। यहाँ एकता में कौन सी संज्ञा होगी? तो ये एकत्व का भाव है, तो इसमें भी भाववाचक संज्ञा मानी जाएगी। अनेकता, एकता, विशेषता तीनों ही भाववाचक संज्ञा शब्द हैं। लेकिन वाक्य आ गया एकता बारहवीं में पढ़ती है, यहाँ एकता में कौन सी संज्ञा है? तो इसका सही उत्तर होगा व्यक्तिवाचक, क्योंकि ये एक लड़की विशेष का नाम हो गया तो इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी जाएगी। तो ये अपनी संज्ञा से संबंधित टॉपिक था। यदि टॉपिक वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो सभी इसको लाइक करेंगे, अपने सभी ग्रुप्स में शेयर करेंगे, और यदि आप हमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपको रीट भर्ती परीक्षा से संबंधित सभी विषयों की तैयारी का अच्छा मौका मिलेगा। साथ ही first grade, <coughs> second grade, college lecturer जैसी परीक्षाएं आएंगी तो उनमें हिंदी संस्कृत के लिए एक अच्छा मंच आपको यहाँ उपलब्ध होगा। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।